Hi everyone, welcome back to Madhu's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ lauki Ki Sabzi, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और ये काफ़ी हेल्दी है। तो लौकी के छिलकों को मैंने उतार लिया था और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और अच्छे से धो के मैंने इसे ले लिया है। इसे बनाना काफ़ी आसान है और ये बहुत ही हेल्दी फूड है जो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी उपयोगी है। तो अब मैं लूँगी कढ़ाई और उसमें मैंने लिया है थोड़ा सा सरसों का तेल और उसमें मैं डालूँगी कलौंजी और थोड़ी देर इसे चटकने दूँगी। उसके बाद मैं एक एक करके बारीक कटी हुई लौकी को डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से चला के मिला लूँगी। लौकी की इस सब्ज़ी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाना काफ़ी आसान है और काफ़ी हेल्दी है। आप अपने घर के छोटे बच्चों और बुज़ुर्ग को इसे ऑफ़र कर सकते हैं क्योंकि ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनती है और काफ़ी टेस्टी भी लगती है। तो इसमें मुझे ज़्यादा कोई मसाले नहीं ऐड करना है, स्वाद अनुसार मैं नमक ऐड करूँगी और साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करूँगी और इसे अच्छे तरह से मिला लूँगी। इसे बनाना बहुत ही इजी है और ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करना है बस, और कोई भी मसाला इसमें ऐड नहीं करना है। आप लोग इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ये खाने में काफ़ी अच्छी लगती है और बहुत ही जल्दी झटपट तैयार हो जाती है। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी धनिया पत्ता। सब्ज़ी जब अच्छी तरह से सूख जाएगी तब आप इसमें धनिया पत्ता थोड़ा सा फ्रेश काट के ऐड कीजिएगा। इसे थोड़ा सा ढक के बनाना है ताकि सब्ज़ी जो है अच्छे से गल जाए। लौकी से काफ़ी पानी रिलीज़ होता है तो इसे अच्छी तरह से पानी को आप सुखा लीजिएगा और लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कीजिएगा और सब्ज़ी देखिए हमारी रेडी हो गई है। अब मैं इसे सर्व कर लूँगी और सर्व करने के लिए मैंने एक लिया है सर्विंग ट्रे। तो आज की रेसिपी I hope आप लोग को अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।